अल्चाजी इस लेसन में हम लोग जो एक और बहुत इंपॉर्टन टेक्नीक डिस्कस करने वाले है लेइड क्रिएड करने के हवाले से वो यह है कि आप अपने डिजाइन्स के अंदर अपनी लेइड के अंदर, अलाइन्मेंट का जो एक प्रिंसिप्ल है उसको अपलाएकर करके बहुत ख़ुपसूरत रिजल्ट जो है, जै Кईरेट कर सकते हैं। आप ल अरेंज करते हैं या टेक्स्ट को इमिजिस के साथ किसी खास linear पाटरन में यरेंज करते हैं तो उससे क्या होता है कि alignment जो हमें नजराती है हमारे design के अंदर और ये जो alignment है ये basically आवाम तोर पे वहां पे बहुत ज्यादा applicable होती है जहां पे जो text है उसकी amount ज्यादा हो जैसा कि हम लोग अगर कोई मैगजीन देखें और उसकी लेयाउट को स्टेडी करें तो उसके अंदर हम देखेंगे कि हमें जो अलाइनमेंट का प्रिंसिपल है वो अपलाए हुआ वा नजर आएगा इसी तरह से एक बहुत ही इंटरस्टिंग और बहुत ही इफेक्टिव जो है वो प्रिंसिपल है अच्छा अब हम कुछ एक्जामपल्स देखते हैं और उनकी मदब से हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि हम अपनी लेयाउट के अंदर किस तरह से जो है वो अलाइनमेंट को प्रिड्यूस कर सकते हैं यह एक मैगजिन की लेयाउट है आपके सामने इस वक्त और इसके यह बैसिकली एक डिजाइन स्टूडियो है बहुत अच्छा इनका काम है उनने यह प्रिड्यूस किया हुआ है अच्छा इसके अंदर अगर आप देखें तो आपको बहुत इंटरस्टिंग लि लाइन के उपर प्लेस किये गए है अच्छा इसी तरह से जो टेक्स है वो अगर आप गोर करें तो वो एक खास वर्टिकल लाइन के साथ प्लेस किया गया है तो यानि के इमिजिस को होरिजॉंटली लाइन किया गया है और जो टेक्स है उसको वर्टिकली लाइन किया गया ह इसी तरह से अगर ये left page पे आप देखें जे का जो आपको alphabet नजर आ रहा है इसके साथ बहुत खुबसूरती के साथ जो है वो body text जो है वो आपको align नजर आएगा तो इस तरह से आप लोगों ने देखा कि हम लोग जो है बहुत असानी के साथ alignment को add करके अपने layout को interesting बना सकते हैं अच्छा इसी तरह से ये एक annual report की example देखते हैं ये भी एक बहुत interesting design है और इसके अंदर भी जो alignment है वो हमें नजर आ रही है अगर आप गोर करें तो उपर जहां पर title है वो और नीचे जो body text है उनको एक खास vertical line के साथ जो है वो प्लेस किया गया इस design के अंदर और जिससे क्या हुआ है कि alignment हमें मिल गई है हमारे design में और इस तरह से ये जो layout है ये बहुत interesting बन गई है एक और example देखते हैं और ये example है business card या visiting card के हवाले से अच्छा इसमें अगर हम देखें तो जो contact details है उनको लिखा गया है और वो जो text है contact details का वो basically arrange किया गया है icons के साथ एक vertical line के उपर यानि के icons भी एक vertical line में और बिलकुर उनके साथ उसी खास vertical line में हमें जो है वो contact details का जो text है वो नजर आता है इसके अलावा आप देख सकते हैं कि उपर और नीचे एक separation दी गई है ये दो जो आपको चोटी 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 lines नजर आती है vertical lines चोटी चोटी यूज की गई है टॉप पे और bottom पे और इनी के साथ जो है वो सारे जो design elements है वो place किये गए है vertical line के अंदर तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि खास तोर पे ऐसी चीज़ें design करते हुए जहां पे text का इस्तमाल ज्यादा हो वहां पे हम alignment का जो principle है इसको apply करके बहुत असानी के साथ जह है वो अपनी layout को ज्यादा से ज्यादा interesting मना सकते हैं तो अब आप लोगों ने जब भी कोई ऐसा design बनाना है for example अगर आप magazine के लिए कोई चीज़ डिजाइन कर रहे हैं डियूस पेपर के लिए कर रहे हैं कोई newsletter कर रहे हैं तो आप इस situation के अंदर हमेशा जहन में रखें कि alignment आपको वहां पे बहुत ज़्यादा काम आने वाली है इंशाला तरह नेक्स लेसन में layout के हवाले से कोई और बहुत interesting जो technique है वो आप लोगों से में discuss करूंगा